नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपके अपनी लाइफ डिजाइनर Jeetu Acharya. अभिषेक की जब बात आती है, रुद्राभिषेक खास करके, वो बहुत सारे कष्टों को आपके जीवन से दूर करता है। अब जैसे हमें जल की जरूरत होती है, यानी हमारी प्यास बुझती है जल से, लेकिन हमें अगर कि उसकी जगह कितनी भी सारी चीजें दी जाए बट उससे हमारी जिंदगी में कोई ज्यादा असर नहीं होता है। बट जैसे ही हम जल पीते हैं हमें संतुष्टि आती है। सेम सिचुएशंस होती है, जो चीज जिस चीज के लिए बनी है उसका इम्पैक्ट आपके जीवन में ज्यादा पड़ता है। अब बहुत सारे अभिषेक आप करते रहते हैं, रुद्राभिषेक खास करके आप करते रहते हैं, लेकिन उसमें आपको कितना बेनिफिट कौन से रुद्राभिषेक से मिलता है ये ध्यान रखने की जरूरत है। कष्ट है, शारीरिक कष्ट है, मानसिक स्थिति आपको परेशान करती है, यानी मेंटली डिस्टर्ब रहते हैं, आपके हेल्थ इश्यूज ज्यादा रहते हैं, आपको स्ट्रेस ज्यादा रहता है, आपके घर में किसी खास सुख की कमी है, धन में वृद्धि नहीं हो रही हो, कोई काम है जो आपका बार बार रुकता हो, कोई ऐसी चीजें हैं जो आप जीवन में पाना चाहते हैं लेकिन आपको वो अवसर, वो आपको मौका ही नहीं मिल पाता जिससे आपकी सारी नीड जो है वो फुलफिल हो सके। जब हम अभिषेक की बात करते हैं तो किस ग्रह से उसका खास कंसर्न बनता है, खास करके ये समझने की जरूरत है। फिर दूसरी बात आती है कि अभिषेक करने का जो सही तरीका होता है वो कैसे होना चाहिए। फिर तीसरी बात आती है कि किस चीज से किस कष्ट को आप दूर कर सकते हैं। घर के अंदर ही हमारे बहुत सारी चीजें होती है जिससे हम यूटिलाइज करके, जिसका हम प्रयोग करके अपने जीवन से बहुत सारे कष्टों को दूर कर सकते हैं। पहली बात आती है कि घी का अभिषेक ज्यादातर लोग करते हैं कि जैसे भोलेनाथ का अभिषेक करने लगेंगे तो इतना सारा घी लेकर के अभिषेक करते हैं, लेकिन आपको मालूम है इससे आपको मिलता क्या है, क्या फायदा होता है, क्यों करना चाहिए। अगर जिस व्यक्ति को कोई खास कमी होती है किसी चीज, जैसे हम कहते हैं कि हमारे घर में संतान की दिक्कत होती है, संतान में वृद्धि नहीं होती, या फिर पूरे खानदान में कोई एक बच्चा ही नहीं होता, या बच्चा होता है तो या फिर सिर्फ लड़के ही लड़के होते रहते हैं, लड़की नहीं होती, या फिर लड़कियां लड़कियां होती जाती है तो लड़का नहीं होता। यानी कहने का मतलब है कि वंश में कोई ना कोई ऐसी दिक्कत होना जिससे ना तो वंश की वृद्धि हो रही हो और ना ही आपको आपकी मनचाही संतान मिल रही हो। ऐसे लोगों को जब भी अभिषेक करना हो तो इन्हें घी का अभिषेक जरूर करना चाहिए। बाकी बहुत सारी चीजें आप कर सकते हैं।
अब घी के अभिषेक की जब बात आती है तो हम लोग क्या करते हैं कि सिर्फ उड़ेल देते हैं चीजों को, कि हमने उड़ेल दिया, शिवलिंग के ऊपर डाल दिया, बस ये अभिषेक हमारा पूरी तरह से हो गया। नहीं, सबसे पहले तो आपके अंदर धैर्य होना बहुत जरूरी होता है। किसी भी रिचुअल को, किसी भी पूजा को, किसी भी विधि को करने के लिए आपके अंदर एक पेशेंस लेवल की जरूरत होती है। यानी जब तक आप सराउंडिंग में अपनी एनर्जी को पॉजिटिव नहीं करेंगे तब तक आप किसी भी मिशन को बहुत इजीली अचीव नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले तो आपको धैर्य से शांति रखनी है, मन शांत रखना है, एकाग्र होना है, ज्यादा उथल पुथल नहीं मचा करके रखनी है। और फिर आपने एक बड़े से कटोरे में पूरे घी को डाल लेना है। लेकिन घी को जब आप डालते हैं ये ध्यान रखिए, अगर तो वो पिघला हुआ घी है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं है तो उसे हाथ के साथ पूरा मल करके एक लिक्विड फॉर्म में उसे बना लीजिए। यानी पूरा एक जैसा, कहीं कोई ढेली है, कहीं पतला है, कहीं कुछ ऐसा अभिषेक नहीं। क्योंकि जब आप किसी भी चीज को बहुत सिस्टम से करेंगे आपको लाभ फायदा उतना ही होना शुरू हो जाएगा। पूरे हाथ में घी लीजिए और पूरे शिवलिंग पर पूरे अच्छे से एक तरह का जैसे मसाज करते हैं आप, सेम उस फॉर्म के अंदर उसे पूरी अच्छे शेप के अंदर उससे घी से अभिषेक कीजिए। और ये अभिषेक कम से कम कहा जाता है कि 13 सोमवार ये अभिषेक करना चाहिए। आपके घर में वंश को लेकर के जो भी समस्याएं हैं वो सारी समस्याएं दूर होती हैं। भोलेनाथ वैसे भी इतने भोले हैं कि आपकी हर बात को बहुत ही आसानी के साथ मान जाते हैं। अब आती है बात कि इसके अलावा और कौन कौन से ऐसे अभिषेक हैं जिससे हमें कुछ खास फायदे मिल सकते हैं। इत्र का अभिषेक। अब इत्र के अभिषेक से हमारा स्ट्रेस दूर होता है, हमारे अंदर एक हैप्पीनेस आती है, हमें खुशियां मिलती हैं, हमारे कष्ट जो शारीरिक कष्ट होते हैं, मानसिक कष्ट होते हैं, वो दूर होते हैं। हैप्पीनेस कब आती है? जब आप स्वस्थ होते हैं, चाहे वो शारीरिक हो चाहे वो मानसिक अवस्था में हो। मानसिक अवस्था से ठीक होना ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि शारीरिक कष्ट हमारे मन से और हमारी सोच से आते हैं ज्यादा। जबकि हमें चोट लगती है तो हम उसे बढ़ते हुए देखते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि चोट बहुत ज्यादा गहरी है, चोट बहुत परेशान कर रही है, तो आप देखिएगा चोट आपको ज्यादा परेशान करेगी। तो इसलिए हमारी मानसिक स्थिति का कंट्रोल होना बेहद जरूरी है।
शुक्रवार के दिन भोलेनाथ का अभिषेक करना चाहिए इत्र के साथ। ऐसे लोगों को, यानी जिन लोगों को स्ट्रेस ज्यादा है, जो खुश नहीं रहते हैं, खुश रहते हैं तो ऊपर की स्माइल रखते हैं, सिर्फ दिखावे की स्माइल रखते हैं, लेकिन अंतरात्मा से वो खुशी, वो हैप्पीनेस उनको नहीं होती है। तो ऐसे लोगों को इत्र से ही अभिषेक करना चाहिए। और बहुत ही शांति से मैंने आपको बताया एक तरीका। अब ये तो कितनी इत्र की कितनी बड़ी बोतल ले लें आप, कैसे उसका अभिषेक करें, तो जल के अंदर थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं और थोड़ा एक इत्र की बोतल मिला लें। हाथ के साथ अपने हाथों का प्रयोग ज्यादा कीजिए। ये फिंगर्स, ये आपके टिप्स जो है, फिंगर टिप्स जो है, ये आपका तलवा है, जो हाथ की हथेलियां हैं, ये है, इन सबका प्रयोग करना चाहिए। बहुत अच्छे से उस सबको मिलाना चाहिए। मिला करके आप एक लोटे में भर लीजिए और स्टील के लोटे में आप इसका अभिषेक एक धार की तरह करना है। ये ध्यान रखिएगा, जब आप अभिषेक कर रहे हो, जितना आपने, मान लीजिए आपने एक बकेट के अंदर या एक बाल्टी के अंदर एक पानी को ज्यादा बनाया है और उससे लोटा भरा है, तो लोटे का जो आप जल डालेंगे उस धार को आपने तोड़ना नहीं है, अनटिल अनलेस वो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक समाप्त ना हो। यानी आपने शुरुआत की और उसका एंड जो है वो पूरा कंप्लीटली आपने शिवलिंग पर डालना है। मन के अंदर जिस समस्या को आप खत्म करना चाहते हैं उसके लिए दुआ करनी है। देखिए, दुआ के अंदर बहुत बड़ी ताकत होती है, लेकिन आप दुआ मांगते कैसे हैं ये आपके ऊपर निर्भर करता है। तो आपने बहुत ही शांति के साथ एक विनम्र करना है, एक आपने सरेंडर करना है कि हे भोलेनाथ, हमारी इस समस्या से हमें दूर कीजिए, हमारे जीवन से ये कष्ट को दूर कीजिए। यकीन मानिए, आप कुछ नहीं, सिर्फ 7 अभिषेक करे होंगे, उसके बाद आप खुद देखिएगा आपको बहुत बड़ा चेंज जो है वो देखने को अपने अंदर स्वयं मिलेगा। एक होता है किसी ने कहा कि आप ऐसे लग रहे हैं, एक होता है कि आप स्वयं अंदर से फील करें कि नहीं, हम हैप्पी हैं, हम शांत हैं, हम खुश हैं, हमें कोई परेशानी नहीं है। तो हमेशा याद रखिए, जब भी आप किस भाव से किसी चीज को करते हैं उस भाव से ही आपको रिजल्ट मिलता है, वैसा ही रिजल्ट मिलता है। गन्ने के रस से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है, गन्ने के रस से धन की वृद्धि होती है, गन्ने के रस से अभिषेक करने से घर के अंदर सुख सुविधाएं बनती हैं। तो जब आप गन्ने के रस से अभिषेक करेंगे तो आपको लाभ भी उसी हिसाब से मिलेगा जो आप जिस भाव से अभिषेक कर रहे हैं। इस अभिषेक को आपको हमेशा सोमवार के दिन करना है। ध्यान रखिएगा, सोमवार के दिन कम से कम 8 सोमवार लगातार अभिषेक करना है, इसे मिस नहीं करना है। गन्ने का रस लेना है, लेकिन इसमें किसी भी तरह की कोई मिलावट नहीं करनी है, सिर्फ और सिर्फ गन्ने के रस से ही अभिषेक करना है। आपने एक बकेट ले लेनी है या एक बाल्टी ले लेनी है, उसके अंदर गन्ने का रस डालना है। आपने छोटा लोटा लेना है और ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय ये बंद नहीं होना चाहिए जब तक आप अभिषेक करते जा रहे हैं। एक एक लोटा लेते जाइएगा। ध्यान रखिएगा, अभिषेक करने में कुछ चीजों का खास ध्यान रखने की जरूरत है। इसमें एक नहीं, आपको 2 लोटे की जरूरत पड़ेगी, यानी एक हाथ से आपने एक लोटा भरा, जब तक लोटा खत्म नहीं होना चाहिए दूसरे हाथ से आपने अभिषेक शुरू कर देना, यानी उसका ब्रेक नहीं चाहिए। जो अभिषेक हो रहा है वो कंटिन्यूशन में अभिषेक होना चाहिए। जब तक दूसरा लोटा खत्म होता है तब तक आपने तीसरा लोटा फिर से भर लेना है, यानी कोई भी चीज ब्रेक होनी है। ये एक जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन ही आपको परेशानियों से दूर करेगा। आपने सिर्फ और सिर्फ ध्यान करना है कि हे भोलेनाथ, हमारे घर से दरिद्रता दूर हो, हे भोलेनाथ आप हमारे घर में धन और सुख की वृद्धि करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। यकीन मानिए, धन जितना आपको चाहिए उतना जरूर हमेशा आपके पास हो। वैसे तो एंडलेस होती है इच्छा इंसान की, लेकिन हमें तकलीफ कब होती है? जब हमें जरूरत पर किसी चीज की जरूरत होती है तो वो चीज हमारे पास ना हो। ऐसे में आपने यही कामना करनी कि हमारे पास धन की कमी ना हो, हमारी सारी सुख सुविधाओं का आपने ही ध्यान रखना है। आप इस तरीके से विनम्र तरीके से अगर आप ये अभिषेक करते हैं तो यकीन मानिए आपकी कई सारी समस्याएं जो हैं वो दूर होती हैं। मेरी इस वीडियो को आपने बहुत सारे लोगों तक जरूर पहुंचाना है। मेरी अगली वीडियो का आपने इंतजार करना है। तब तक के लिए नमस्कार।